हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं बबली, आपका स्वागत करती हूं बबली किचन में।
फ्रेंड्स, आज मैं मकर Sankranti स्पेशल गुड़ और तिल के लड्डू की रेसिपी लेके आई हूँ। ये ठंड के मौसम में बहुत ही फ़ायदेमंद होता है और इस मौसम में बहुत लोग पसंद करते हैं, घर में बनाते हैं, सबके घरों में बनता है। लेकिन कुछ लोगों की प्रॉब्लम होती है कि ये लड्डू हार्ड बन जाते हैं, जिसकी वजह से सभी नहीं खा पाते हैं। तो आज मैं इस वीडियो में आपको पूरे टिप्स के साथ बताऊंगी कि सॉफ्ट लड्डू कैसे बनाएं। तो आइए रेसिपी शुरू करते हैं। तिल के लड्डू बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक पैन रखा है और इसमें हम 200 ग्राम डालेंगे सफ़ेद तिल और इसको ड्राई रोस्ट करना है। तो यहाँ पे मैंने फ्लेम को लो रखा है और लगातार चलाते हुए इसको भूनेंगे। तिल को भूनने में एक चीज़ का ध्यान देना पड़ता है कि ये ज़्यादा ना भून जाए, नहीं तो इसका टेस्ट थोड़ा सा कड़वा हो जाता है। इसके लिए हम इसको बस 2-3 मिनट तक ही भूनेंगे और थोड़ा सा कलर चेंज होने तक। तो लगातार इसको चलाते रहेंगे लो फ्लेम पे। 2-3 मिनट होने के बाद आप देखेंगे कि इसका कलर चेंज होने लगा है और थोड़ा सा ये फूल गया है। तो मैं आपको जूम करके दिखाती हूँ, आप देख सकते हैं थोड़ा ये फूल गया है और कलर भी चेंज हो गया है। तो फ्लेम को ऑफ करके हम इसको दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे। तिल को निकालने के बाद सेम पैन में एक छोटे चम्मच हम डालेंगे देसी घी और जैसे ही ये मेल्ट हो जाएगा हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा बादाम। 10 से 12 मैंने बादाम लिया है और काजू भी मैंने उतना ही लिया है, 10 से 12, और इसको कट करके हम इसको भूनेंगे। तो फ्रेंड्स, आप चाहें तो ड्राई फ्रूट्स को ड्राई रोस्ट भी कर सकते हैं, लेकिन घी में भूनने से टेस्ट ज़्यादा बढ़ जाता है, इसीलिए इसको हम क्रंची होने तक भून लेंगे। और आप अपने पसंद के अनुसार ड्राई फ्रूट्स इसमें डाल सकते हैं या फिर आप नहीं चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन इससे टेस्ट बढ़ जाता है और इसके फ़ायदे भी बहुत मिलते हैं। ठंड में ड्राई फ्रूट्स खाना चाहिए। और आप चाहें तो नारियल भी घिस के डाल सकते हैं, सूखा नारियल, या फिर मूंगफली भी डाल सकते हैं, लेकिन मूंगफली को भी आप ऐसे ही रोस्ट करके ही डालें। तो आप देख सकते हैं ये थोड़ा क्रंची हो गया है, कलर चेंज हो गया है, तो इसको हम निकाल लेते हैं दूसरे बर्तन में। इसके बाद सेम पैन में हम एक चम्मच डालेंगे देसी घी और जैसे ही घी मेल्ट हो जाएगा हम इसमें गुड़ ऐड करेंगे। तो मैंने 250 ग्राम गुड़ लिया है और इसको मैंने पहले ही कट कर लिया है बारीक। आप कट कर लें या फिर ग्रेट भी कर सकते हैं और इसको लगातार चलाते हुए हम इसको मेल्ट करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये घी में ही मेल्ट करना है, इसलिए इसको आप पहले बारीक काट लें या फिर ग्रेट कर लें, तो इससे गुड़ आसानी से मेल्ट हो जाता है और इसका कुकिंग टाइम भी ठीक रहता है, जिसके वजह से लड्डू हार्ड नहीं बनते। और इसको स्पैचुला से ऐसे दबाते हुए जल्दी से मेल्ट कर लेंगे हम। मैं इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं ऐड कर रही हूँ, सिर्फ घी से ही अच्छे से ये मेल्ट होकर चाशनी बनेगा। तो आप देख सकते हैं गुड़ अच्छी तरह से मेल्ट हो चुका है और इसको अब थोड़ी देर तक पकाएंगे, ज़्यादा नहीं, सिर्फ 2 मिनट तक पकाना है हमें।
तो इसको बबल्स आने तक हम पकाएंगे। तो आप देख सकते हैं इसमें बबल्स आने लगे हैं और इसको अब हम चेक कर लेंगे एक बार, क्योंकि ज़्यादा हम पकाएंगे तो लड्डू हार्ड बन सकता है। चाशनी हमारा तैयार हुआ कि नहीं ये चेक करने के लिए एक बॉल में हम लेंगे ठंडा पानी और इसमें कुछ बूंदें इसका गिरा के और इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। और जैसे ही ठंडा हो जाएगा ऐसे देखेंगे, आप देख सकते हैं इसका सॉफ्ट बॉल बन रहा है। तो बस ये एकदम परफेक्ट है। til ke laddu के लिए ऐसा ही चाशनी हमें चाहिए। तो अब इसमें हम भुना हुआ तिल डाल लेंगे और साथ ही साथ रोस्ट किया हुआ ड्राई फ्रूट्स जो हमने रखा था वो भी ऐड करेंगे और फ्लेम को मैंने ऑफ कर दिया है। अब सारी सामग्री को हम अच्छे से मिला लेंगे और इस बात का ध्यान रखना है कि फ्लेम को ऑफ करने के बाद ही ये सब करना है और फटाफट मिलाएंगे जिससे कि ठंडा होने से पहले ये अच्छे से मिक्स हो जाए। और फ्रेंड्स, लड्डू हार्ड ना बने इसके लिए चाशनी पे ध्यान देने का बहुत ज़रूरत है। और आप देख सकते हैं ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो बस इसको थोड़ा सा एक दो मिनट के लिए ठंडा होने देंगे, फिर इसका हम लड्डू बनाना शुरू करेंगे। एक दो मिनट के बाद लड्डू बनाने के लिए थोड़ा सा हाथों को हम ग्रीस कर लेंगे घी से और एक स्पून से ऐसे निकालते हुए हम लड्डू बनाएंगे। अभी भी ये गर्म है लेकिन थोड़ा सा ठंडा हुआ है, जैसे कि हम हाथ से छू सके इसको। तो आप देख सकते हैं ये लड्डू बहुत ही अच्छा आसानी से बन रहा है। तो ठंडा होने से पहले ही जल्दी से लड्डू बनाना है, नहीं तो मिश्रण ठंडा होके जमना शुरू हो जाता है। तो ये काम थोड़ा सा फास्ट करना पड़ेगा। आप और किसी की हेल्प ले लें और फटाफट लड्डू बना के तैयार कर लें इस तरीके से। इसी तरह से सारा लड्डू बना के तैयार कर लेते हैं। फ्रेंड्स, एक चीज़ मैं आपको बता दूं, लड्डू बनाने के बाद कभी-कभी ऐसा फ्लैट हो जाता है उसका शेप, क्योंकि अभी बहुत गर्म है और जैसे जैसे ठंडा होता है ये शेप में आता है। तो इसको एक बार और मिला लें, तो चेक कर लें, जिसका भी शेप खराब हुआ है उसको एक बार ऐसे मिक्स कर लें। तो आप देख सकते हैं सारा लड्डू बन गया है और ये बहुत ही सॉफ्ट बना है। इसका टेक्सचर अंदर से मैं आपको दिखाती हूँ, ये बहुत सॉफ्ट है। तो इस तरीके से आप चाशनी का ध्यान रख के बनाएंगे तो आपका लड्डू कभी भी हार्ड नहीं होगा और इसको कोई भी आसानी से खा सकता है, बच्चे भी बहुत पसंद करते हैं। तो इस Sankranti में आप इसको ज़रूर बनाएं मेरे तरीके से। मुझे उम्मीद है आपको अच्छा लगेगा। अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। फिर से मिलते हैं, बाय बाय।
अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और कमेंट्स देना बिल्कुल भी ना भूलें और बेल आइकन भी दबाएं जिससे कि मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले।